LM technical में आप सभी का स्वागत है। एक और न्यू वैकेंसी का फाइनली अपडेट आ चुका है। ये जो वैकेंसी आपकी आई है उत्तर प्रदेश सफाई कर्मचारी नई भर्ती 2024 को ऑलरेडी इसका अपडेट आ चुका है। अभी आपको संपूर्ण जानकारी देंगे क्या सिलेक्शन प्रोसेस है, क्या एज लिमिट रखा गया है, कौन कौन फॉर्म भर सकता है, कब से आपका फॉर्म अप्लाई होना शुरू हो रहा है, कितना टोटल पोस्ट आया है, सारा कुछ प्रोसेस आपको बता रहे हैं। उससे पहले अगर चैनल पर नए हो गए तो चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। हम लेटेस्ट जानकारी आपको डेली अपडेट जॉब के बारे में देते रहते हैं। टेलीग्राम आप जरूर ज्वाइन कीजिएगा, वहाँ पर हम डेली अपडेट आपको देते रहते हैं। टेलीग्राम का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया, आप जाके ज्वाइन कर लीजिएगा। अब आपको बता दें उत्तर प्रदेश सफाई कर्मचारी अपकमिंग न्यू वैकेंसी 2024 को ऑलरेडी आने वाली है। इसका अपडेट पेपर कटिंग में बता दिया गया है। अभी आपको फोन के स्क्रीन पर भी पेपर कटिंग दिखाएंगे, जो वैकेंसी बताई गई है कि आपकी कब आने वाली है। अब आपको बता दें इसमें जो टोटल पोस्ट आ रहा है आपका, जो कि कटिंग में बताया गया पेपर में, आपका चालीस हजार प्लस आपका इस बार आपका पोस्ट आ रहा है, चालीस हजार पोस्ट आ रहा है। अब आपको फॉर्म फीस बता दें, जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस का यहाँ पे कोई फीस चार्ज नहीं पड़ेगा। एससी एसटी का भी यहाँ पे कोई फीस चार्ज नहीं बताया गया कि आपका फॉर्म फीस इसमें पड़ेगा, आपका फ्री रहेगा। एज लिमिट आपकी 18 से 40 साल रखी गई है। ओबीसी को एज में 3 साल की छूट दी जाएगी। एससी एसटी हो तो आपके एज में 5 साल की छूट दी जाएगी, जैसे कि आपको अदर वैकेंसी मिलता है सेम आपका वही प्रोसेस रहेगा। अभी आपको हम बताएंगे परमानेंट जॉब रहेगा कि संविदा बेस रहेगा, सारा कुछ प्रोसेस आपको बताएंगे। वीडियो को स्किप मत करिएगा। क्वालिफिकेशन आपको बता दें तो इसमें 8वीं पास आपका रखा गया, इसमें कि आपका किसी प्रकार का रिटन एग्जाम नहीं कराया जाएगा। इसमें आपका 8वीं पास हो तो आप इसमें फॉर्म अप्लाई कर सकते हो। विभाग का नाम आपको बता दें तो नगर निकाय में आपका नगर निगम में आपकी ये भर्ती निकाली गई है। सैलरी इसमें पंद्रह हजार पाँच सौ रुपये पर मंथ आपको इसमें सैलरी दी जाएगी। अब आपको बता दें जॉब लोकेशन आपका क्या रहेगा, ग्राम पंचायत गांव में ही आपका जॉब रहेगा, क्योंकि नगर निकाय में अगर लगता है आपका तो ग्राम पंचायत हो जाता है, तो आपको गांव में ही जॉब करने के लिए मिलेगा और ज़्यादा आपको काम भी नहीं रहेगा। 3 से 4 घंटे आपको काम करना है, ज़्यादा काम नहीं रहेगा। अब आपको बता दें सिलेक्शन प्रोसेस में तो आपका इसमें no exam, आपका किसी प्रकार का इसमें रिटर्न एग्जाम नहीं कराया जाएगा। पहले मैं आपको पेपर कटिंग दिखा दे तो आगे का प्रोसेस हम आपको बता रहे हैं। आप देखिए साइड में देख सकते हो, हमने लगा दिया शॉर्ट स्क्रीन। यहाँ पे जो बताया गया है, यहाँ पे बताया गया है चालीस हजार सफाई, मतलब चालीस हजार संविदा बेस आपकी वैकेंसी रहेगी, मतलब आपकी ये परमानेंट जॉब नहीं है, संविदा बेस पे आपका रहेगा। संविदा बेस पे सफाई कर्मियों की भर्ती को मंजूरी मिल गई है। अब आपको हम बता दें चयन समिति से आपको अधिकारी के खत्म के माहौल पर चेयरमैन होंगे इसके अध्यक्ष, मतलब इस चेयरमैन के थ्रू ही आपका इसमें सिलेक्शन किया जाता है, क्योंकि नगर निगम में आपका चेयरमैन ही रहते हैं। यहाँ पे बताया गया पैंतीस हजार सात सौ पदों के स्थान पर अब चालीस हजार भर्ती प्रक्रिया की जाएगी। और पहली हेडिंग आप देख लीजिए जहाँ पे लखनऊ लिखा गया, लखनऊ के नीचे आप देखोगे साइड में तो यहाँ पे बताया गया है पैंतीस हजार सात सौ चौवालीस पद पहले निकाला जाता था, लेकिन अब इसके स्थान पे आपका चालीस हजार पद भरा जाएगा। ये सब सारा प्रोसेस यहाँ पे बताया गया है और सारा प्रोसेस हम आगे आपको बता रहे हैं, हम टेलीग्राम पे डाल देंगे, आप जाके वहां से पढ़ लीजिएगा। अब आपको आगे बता दें इसमें आपका किसी प्रकार का रिटन एग्जाम नहीं कराया जाएगा। इंटरव्यू अभी तक नहीं बताया गया कि आपका इंटरव्यू होगा कि होगा नहीं होगा, ये सारा कुछ प्रोसेस है। इंटरव्यू आप मान के चलिए आपका इसमें इंटरव्यू नहीं होगा, आपके मेरिट के आधार पर इसमें सिलेक्शन कर लिया जाएगा। आपका वहाँ पे सफाई भी करके देखा जाएगा, उसी के आधार पर इसमें सिलेक्शन आपका किया जाएगा।
फिर डॉक्यूमेंट वेरीफाई होगा, जो कि डॉक्यूमेंट आपको ऑनलाइन करते समय लगेगा, वही आपका डॉक्यूमेंट वेरीफाई होगा। इसमें मेडिकल आपका नॉर्मल प्रोसेस रहेगा, कहीं से सरकारी हॉस्पिटल से आप अपना मेडिकल सर्टिफिकेट बनवा लीजिएगा। अप्लाई मोड आपका ऑनलाइन रहेगा, ऑफलाइन नहीं रहेगा, ऑनलाइन आपको भरना होगा। फॉर्म कब से भरा जाएगा, apply date क्या है, सारा कुछ प्रोसेस अभी हम आगे आपको बताएंगे। इसमें आपका जरूरी डॉक्यूमेंट जो कि फॉर्म भरते समय आपका लगेगा, आठवीं का मार्कशीट लगेगा, निवास प्रमाण पत्र, आप कहाँ के निवासी हो, उसके बाद जाति प्रमाण पत्र लगेगा, फोटो लगेगा आपका, आधार कार्ड लगेगा, ईमेल आईडी लगेगा, फोन नंबर लगेगा। इन दोनों पे आपका यहाँ पे आपका वो आएगा जो कि ओटीपी आएगा आपका, और ओटीपी के साथ में आपका रजिस्टर्ड नंबर आएगा, और जाति निवास प्रमाण पत्र ये दोनों आप अपना नया बनवा लीजिएगा। apply date आपको बता दें तो आपका मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, आपको मान के चलिए जुलाई से आपका फॉर्म अप्लाई होना शुरू होगा। जुलाई से पहले नहीं होगा क्योंकि आचार संहिता लागू हो गई है। जब चुनाव हो जाएगा फाइनल उसके बाद ही आपकी वैकेंसी कोई भी जारी की जाएगी और कोई प्रक्रिया आगे बढ़ेगी। तो आप मान के चलिए जुलाई से आपका फॉर्म अप्लाई होना शुरू होगा। जैसे ही कोई अपडेट आएगा फिर हम एक वीडियो बना के आपको बता देंगे कि आपका फॉर्म अप्लाई होना शुरू हो गया है, क्या प्रोसेस है, सारा कुछ एक वीडियो बना के और हम आपको बता देंगे। चैनल पर नए होंगे तो चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कीजिए, हम डेली अपडेट आपको जॉब के बारे में देते रहते हैं।